आजकल सिनेमा में फैशन चल रहा है मास सिनेमा का। थिएटर्स में लार्जर देन लाइफ टाइप के रोल्स दिखाकर फिल्म बनाने वाले करोड़ों छाप रहे हैं। लेकिन क्लास का क्या, अगर सब मास बनाएंगे तो क्लास सिनेमा कौन बनाएगा? टेंशन नॉट, मैंने जवाब ढूंढ निकाला है। toby ये है वो क्लास सिनेमा जो इंडियन फिल्म इंडस्ट्री को सिर्फ पैसे नहीं इज्जत भी कमा के देगा। ऐसी जीनियस फिल्म मेकिंग जो लिटरली होश उड़ा सकती है किसी के भी। आपने कांतारा देखी है, एक मास विद क्लास टाइप की फिल्म है वो। इसमें जबरदस्त एक्शन है लेकिन एक स्ट्रॉन्ग मैसेज भी है जो डायरेक्ट अपने रिलीजन से कनेक्टेड है। ठीक इसी पैटर्न पे toby को भी तैयार किया गया है, खून खराबा, मार धाड़ नेक्स्ट लेवल, और एंड में एक खतरनाक पनिशमेंट जिसको देने खुद देवी आती हैं, मौत की देवी। तो यार कहानी इस बार भगवान नहीं बल्कि शैतान के राजा सेटन की है जो गलती से इंसानों के बीच में पैदा हो गया है। नाम है toby, काम है लोगों को जिंदगी मौत के चक्कर से आजादी दिलाना, परमानेंट हमेशा के लिए रेस्ट इन पीस। अब टेक्निकली डेविल की आवाज आज तक किसी ने नहीं सुनी है ना, सिर्फ इमेजिनेशन से फोटोज बनाते हैं। तो अपना toby भी गूंगा है, सेटन बोलता नहीं है, सिर्फ करता है। पुलिस स्टेशन में देखा है आपने, अलग अलग क्रिमिनल्स के नाम की हजारों फाइल्स होती हैं, उसी स्टेशन में toby के नाम का पूरा कमरा भरा हुआ है। गन्ने का जूस पसंद है आपको? अरे शुगर केन जूस पिया है कभी? वो इस मशीन से निकलता है, गन्ना अंदर जूस बाहर। क्या आप यकीन करोगे अगर मैं आपसे बोलूं toby तलवार, बंदूक, बॉम्ब ये सब मैं भरोसा नहीं रखता, उसका सबसे खतरनाक हथियार ये शुगर केन वाली मशीन है। इसके अंदर जाता है पूरा इंसान और दूसरी तरफ से सिर्फ जूस बाहर निकलता है। क्या हुआ, डर गए क्या? सोचो अभी तो सिर्फ मैं बोल के बता रही हूँ, जब खुद अपनी आंखों से देखोगे उस वक्त क्या हाल होगा आपका। लेकिन इंसान हो, भगवान हो या फिर खुद शैतान का राजा सेटन ही क्यों ना हो, अगर वो धरती पर पैदा हुआ है तो पाप पुण्य वाले एग्जाम से सबको गुजरना पड़ता है। और toby के पाप का फैसला करने कहानी में खुद मौत की देवी मारी जमीन पर नीचे उतर के आती हैं। देखो बॉस, ऑनेस्टली बोलूं, कन्नड़ा सिनेमा से मेरा फॉर्मल इंट्रोडक्शन हुआ था पांच साल पहले 2018 में, जब रॉकिंग स्टार यश की फिल्म KGF देखी थी मैंने। फिर चार साल बाद जब KGF 2 रिलीज हुई थिएटर्स में, मैं पूरी तरह फैन हो चुकी थी कन्नड़ा सिनेमा की। इंडियन फिल्मों का मीनिंग बदल गया मेरे लिए। और इसी जर्नी में मेरी मुलाकात हुई थी एक तीसरी फिल्म गरुड़ा गमना वृषभा वाहना से। वो मोमेंट था जब मैं समझ गई कन्नड़ा सिनेमा टॉप पे जाएगा। आज भी मुझे अपनी जिंदगी में अगर किसी चीज का पछतावा है तो वो यही है कि गरुड़ा गमना को मैंने थिएटर्स में क्यों नहीं देखा। फ्रेंकली मॉन्स्टर यश की मेरे दिल में अलग ही जगह है, लेकिन सॉरी बोलूंगी मैं उनको, आज से इसी वक्त से उनको ये जगह शेयर करनी पड़ेगी। राज शेट्टी बॉस, ये बंदा खुद में एक अलग सिनेमा है। क्या फिल्मोग्राफी है इनकी, क्या परफॉर्मेंसेज है, क्या जबरदस्त टैलेंट है। toby शायद एक नॉर्मल फिल्म बनके रह जाती या फिर उसको कॉमर्शियलाइज भी कर सकते थे और काफी ज्यादा ऑडियंस इस फिल्म को पसंद भी करने लगती, लेकिन राज शेट्टी ने इस फिल्म को इतना ज्यादा रॉ और ब्रूटल बना के प्रेजेंट किया है कि शायद सौ में से नब्बे लोग इस फिल्म को समझेंगे नहीं, बट बाकी दस जिंदगी भर कभी नहीं भूल पाएंगे। ऐसा सिनेमा बना दिया है toby को, इतना ज्यादा डार्क फिल्म जिसमें सब कुछ डरावना है। ये गुल्लक देखिए आपने, बच्चे इससे बचपन में कितना खेलते हैं। कभी सोचा इसको देखकर ऐसा डर लगने लगे कि पूरी रात सो नहीं पाओगे आप। और इसके पीछे का रीजन है toby का एक खतरनाक सीन। एक्चुअली शॉक वाली फीलिंग तभी आती है ना जब आप किसी चीज को एक्सपेक्ट बिल्कुल नहीं करते। जैसे राज शेट्टी को देखकर कोई बोलेगा ये बंदा एक साइको सीरियल किलर वाला कैरेक्टर प्ले करेगा फिल्म में जो गन्ने की मशीन में लोगों को मारता है, बट जब फिल्म में इनको रिवील किया जाता है और एक एक सीक्रेट बाहर आता है, धीरे धीरे आपका मुंह बड़ा होता चला जाता है। toby के साथ प्रॉब्लम यह है कि ये हर सीन को बड़े आराम से एकदम टाइम लेकर ऑडियंस के सामने रखती है ताकि लोग इसको फील करें।
बट इस चक्कर में फिल्म थोड़ी लंबी हो जाती है और जो नॉर्मल ऑडियंस है जिसको मिर्च मसाला मूवीज पसंद है वो कहाँ इतना पेशेंस रखती है। सिंपल वर्ड्स में बोलूँ, toby हर किसी के लिए नहीं है, हर टाइप की ऑडियंस इससे कनेक्ट नहीं करेगी। KGF Kantara वाला एंटरटेनमेंट भी नहीं है अंदर। बट toby toby है, रियल सिनेमा जो रियलिटी और फिल्म फिक्शन दोनों के बीच का गैप जीरो कर देता है, एकदम असली जिंदगी जैसा मीनिंगफुल इंटेलिजेंट फिल्म मेकिंग। और हाँ, फिल्म के क्लाइमैक्स के लिए खुद को रेडी रखना आप, वहां तक आते आते गूजबम्प शब्द का असली मतलब समझ जाओगे आप। तो यार toby को मेरी तरफ से मिलेंगे पांच में से पूरे चार स्टार्स। पहला, एक नॉर्मल स्टोरी को भयानक बना देना सिर्फ प्रेजेंटेशन के दम पर। दूसरा, एकदम रॉ एंड ब्रूटल सीन्स बिना किसी फिल्टर के, ये लाइफ टाइम याद रहेंगे आपको। तीसरा, रिलीजन एंड कल्चर से जोड़ देना इस फिल्म की कहानी को, जिससे फिल्म का क्लाइमैक्स वॉल्केनो बन जाता है। चौथा, राज शेट्टी की कल्ट परफॉर्मेंस एंड लिटरली सारे सपोर्टिंग एक्टर्स एकदम रियल लाइफ फीलिंग देते हैं, टोटली नेचुरल एक्टिंग। नेगेटिव्स में काफी लोगों को शिकायत होगी फिल्म के स्क्रीन प्ले से, जिसको वो स्लो बोलेंगे, फिल्म लंबी है, ये भी गलती निकाली जाएगी। मुझे दिक्कत नहीं है क्योंकि मैं ऐसा सिनेमा पसंद करती हूँ, लेकिन जनरल ऑडियंस अभी toby की फिल्म मेकिंग के लिए रेडी नहीं है। भाई अगर आप सच्चे सिनेमा लवर हो तो वो गलती मत करो जो मैंने की थी गरुणा गमना के वक्त। रियल सिनेमा देखना है तो toby के टिकट बुक करो। बट हाँ, नॉट फॉर एवरी वन, ये वार्निंग मैं तीसरी चौथी बार रिपीट कर देती हूँ आपके लिए, ध्यान रखना। बाकी वीडियो में कुछ पसंद आया हो या फिर कुछ शिकायत करनी हो तो मैं आपको Instagram पे भी मिल जाऊंगी, वरना थोड़ा सा इंतजार करिए, मिलूंगी आपसे अगले वीडियो में। Take care, bye bye.